નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે। અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ। આજે એક એવું વ્યક્તિત્વ, નાટકનો જીવ, નાટકનો માણસ અને સ્ટેજ પર રહીને જેણે કસમ ખાધી છે કે સ્ટેજ પર જીવવું છે, સ્ટેજ પર મળવું, મરવું છે, અભિનય કરવો છે જીવનના અંતિમ શ્વાસ સુધી અને અભિનય કરાવડાવવો છે કોકની પાસેથી। Salim Arif કોઈ પણ જાતનો પરિચય બીજો આપતો નથી, કારણ કે વાત દરમિયાન આપને ખ્યાલ આવી જશે કે આ અતિથિ આજના કોણ છે। સલીમ जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैंने जो शुरू में बोला कि एक डिसाइड किया है कि सलीम जी इसी फील्ड में मरना भी चाहते हैं, एक आ गोल, अच्छा ओके, बदलने का, ओके ओके ओके
जी। नहीं, ऐसा नहीं, <laughs> बिल्कुल ऐसा नहीं है। <laughs> ईश्वर ने चाहा तो काम करते हुए मरूंगा, आ, लेकिन ये कोई कसम नहीं खाई है कि मंच पर मरूंगा, मंच के बाहर।
जी, ओके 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 फाइन। मंच, मंच के बाहर, ठीक है।
<laughs> जी
अब मंच की बात करें तो ये, ये होता है कि एक धुन होती है, एक लगन होती है, एक पैशन होता है आदमी का, और मालूम नहीं कौन से, कौन सी उम्र में, कौन से वक्त ये कहीं दिमाग में आ जाता है कि मुझे तो यही करना है।
जी जी।
तो क्या यही हुआ था या फ्लूक हुआ था कि ये लाइन में चले गए आप?
नहीं नहीं नहीं, हुआ कुछ यूँ कि मैं पेंटिंग करता था, चित्रकारी करते करते एक दिन एक दोस्त ने कहा मेरा नाटक है, उसका पोस्टर बना दो, तो मैंने पोस्टर बनाए।
हम्म, ओके,
पोस्टर बनाए, लोगों को बहुत पसंद आए और उन्होंने कहा कि ये तो तुम यार आते रहा करो। तो मैं मैं रहा था सोलह सोलह साल का, मैं ड्राइंग करता था, स्कूल से बिल्कुल बाहर हुआ था तभी, ट्वेल्थ करके पास आउट हुआ था।
ये कौन सी उम्र की बात है? ओके ओके जी,
और वो वहाँ पर फिर उन्होंने कहा अच्छा ठीक है तो प्ले में आते रहो, तो मैं रिहर्सल्स में जाने लगा। फिर मुझे थिएटर मीडियम में बड़ा इंटरेस्ट आया क्योंकि उसमें म्यूज़िक था, डांस था, लिटरेचर था, मेरी इंटरेस्ट की सारी चीज़ें थी। और हुआ ये कि उस दौर में मैंने अलकाजी साहब के डायरेक्ट किए हुए बहुत सारे नाटक देखे, हबीब तनवीर साहब के डायरेक्ट किए हुए नाटक देखे, रंजीत कपूर का बेगम का तकिया देखा, इसमें आपके दूसरे जो और कलाकार थे उनका काम देखा। तो मुझे लगा कि National School of Drama ज़रूर जाना चाहिए क्योंकि ये अकेली संस्था है जहाँ इतने इंटरेस्टिंग लोग एक साथ काम कर एक साथ काम करते हैं।
एक साथ मिलेंगे, ओ
और वो हुआ भी ये कि दो साल के अंदर मैं सिलेक्शन हो गया। मैं 1981 में National School of Drama में सिलेक्ट हो गया स्कॉलरशिप के साथ। तो फिर मैंने ट्रेनिंग की बाकायदा तीन साल, और वहाँ वाकई ऐसे ही था कि आप शुरू से लेके रात तक, सुबह उठते थे तो आप फील्ड पे हैं, वॉइस एक्सरसाइज कर रहे हैं, योग कर रहे हैं, नहीं तो डांस है या कोई और, उससे लेके रात के तकरीबन दस बजे तक हम लोग काम करते थे, किसी नाटक की रिहर्सल है, वही माहौल।
तो वही माहौल।
और उसके बाद भी हमें ये छूट थी कि अगर हम रात में जाके लाइट लगाना चाहें रात के एक बजे या दो बजे, तो हमारे टीचर्स प्रोफेसर्स हमेशा इस बात को इनकरेज करते थे कि काम करने आ रहे हो तो ये जगह तुम्हारे लिए चौबीस घंटे खुली है।
ओ ग्रेट।
तो वो एक माहौल जो था ना, एक पूरी तरह से पूरे साठ लोग, गिनती के साठ लोग होते थे, बीस बीस एक बैच में, साठ लोग पूरी तरह से नाटक में डूबे हुए और नाटक का ही काम कर रहे हैं, नाटक की ही दुनिया में जी रहे हैं। वो अनुभव दोबारा नहीं मिला फिर। और उसकी वजह से बहुत से ऐसे कलाकारों से मुलाकात हुई, बहुत से क्षेत्रों के, जिनमें लेखक थे, जिनमें कवि थे, जिनमें चित्रकार थे, वो ऐसे लोग जिनका आप सिर्फ नाम सुनते थे, पहली बार मिले देखा, तो उनसे मिलकर भी बहुत कुछ सीखा।
एक एनएसडी के बारे में ये भी कहा जाता है, मैं भी ये शायद आपको अच्छा लगे नहीं लगे ये सवाल, लेकिन ऐसा भी कहा जाता है जो एनएसडी का स्टूडेंट है ना अपनी दुनिया में रहता है और अपने आप को मालूम नहीं क्या दो मतलब वो <laughs> कदम ऊपर ही समझता है, बाकी किसी को गिनता नहीं है।
नहीं नहीं
उसे लगता है कि हिंदुस्तान में, विश्व में हम जो सीखे ना, या तो मेरे पास जो है ना वो कहीं किसी के पास नहीं है, यानी मुझे मत सिखाओ।
जी देखिए, ऐसे कुछ लोग हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि ऐसे नहीं है। अब दुर्भाग्य की बात यह है कि ऐसे ज़्यादातर लोग लोगों के सामने आ जाते हैं, लोग उनको याद रखते हैं, लेकिन हमारे यहाँ बहुत से ऐसे काम करने वाले हैं जिनकी कोई कोई दम्भ नहीं है। पूरी दुनिया में आप विश्वास करें, अब तो नाटक का लोग थोड़ा चर्चा भी जानते हैं। जब मैंने ज्वाइन किया था National School of Drama, तो हर आदमी ये पूछता था कि वहाँ ट्रेनिंग किस चीज़ की होती है, क्योंकि नाटक में ट्रेनिंग की ज़रूरत क्या है।
अच्छा। हाँ हाँ।
अच्छा, तुम ट्रेनिंग करके करोगे क्या?
हम्म।
टेलीविज़न में ड्रामा प्रोड्यूसर बनोगे? नहीं नहीं, अच्छा वो नहीं तो फिर क्या करोगे?
हम्म।
या ये कि नाटक करते हो ठीक है, लेकिन और क्या करते हो? तो और क्या करने का मतलब ये हुआ कि आप रोज़ी कहाँ से कमाएंगे?
ओके। हम्म हम्म।
वो समस्या आज भी बनी हुई है। लेकिन थिएटर को लेकर अवेयरनेस बढ़ गई है, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे एक्स स्टूडेंट्स ने फिल्मों में ऐसा काम किया है। नसीरुद्दीन शाह ने, राज बब्बर ने, पंकज कपूर साहब ने, आपके यहीं अहमदाबाद के अनंग देसाई साहब ने काम किया है। तो ये लोग, इन लोगों की वजह से थोड़ी सी अवेयरनेस हुई है कि हाँ भाई ये वहाँ के हैं जहाँ कोई ड्रामे का सिखाया जाता है।
हम्म।
अब रही बात इसकी कि हमको सब आता है आपको नहीं आता, वो कुछ वो लोग हैं जो अपने ऊपर कांधे पे पूरे देश का और पूरे भविष्य का और पूरे विश्व का बोझ लेके घूमते हैं, तो वो तो हर क्षेत्र में होते हैं।
तो उनको मुबारक।
नहीं, वो हर क्षेत्र में होते हैं। I would only से कि जी
Salim ji, Salim ji, Salim ji ने जैसे बताया कि 81 में जैसे वो कैंपस में पांव रखा, <clears throat> उस वक्त जो दिमाग में ले, क्योंकि यही सवाल मैंने जितने एनएसडी वाले थे उन सबको पूछा है, नवाज जी को भी पूछा था, अनुपम जी को भी पूछा, सब लोगों को पूछा है।
जी। जी।
वो जो सोच लेके जब 81 में पहला कदम रखा था, बाद में दुनिया कैसी दिखी वहाँ पे?
जी। देखिए, कुछ चीज़ों का मोहभंग होना होता है, सबका होता है, सब जगह होता है। आपको ज़ाहिर है कि वो क्लासरूम में वो वैल्यू शायद उस समय नहीं मिली, क्योंकि हमारी टीचर्स की क्वालिटी बहुत कम थी संख्या में teachers. I will not say they were bad, लेकिन थे ही बहुत कम, ग्रांट बहुत कम थी, हमको लड़ना पड़ता था।
हम्म हम्म
एक गाड़ी नहीं थी स्कूल में, अपना एक व्हीकल हमारे सामने आया। हमारा बजट बहुत कम था, हमारे दूसरे रिसोर्सेज बहुत कम थे, लेकिन उसके बावजूद जो हमारे गेस्ट डायरेक्टर्स आते थे उनके साथ हम सीख लेते थे।
ओके।
हमारी लाइब्रेरी इंडिया की सबसे अच्छी लाइब्रेरीज में से एक थी, उससे हमने बहुत पढ़ के सीखा, बहुत जान के सीखा, लोगों से मिल के सीखा। अब यह है कि अब रिसोर्सेज आ गए, अब फैकल्टी भी, अब तो सब कुछ है, लेकिन ये वो समय था जब हम लोग अपने पैरों पर खड़े हो रहे थे थिएटर में, एक तरह से कहें तो।
अब तो सब कुछ है, सब कुछ है, सब कुछ है।
मुझे जाकर मेरा कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ा, मेरा काम करने का जज्बा बहुत बढ़ा, मेरा मेहनत करने का जज्बा बढ़ा, और उसके सहारे मैंने देश विदेश की चीज़ें देखी तो मेरा पूरा नज़रिया खुला। मैं मतलब लखनऊ से गया था, जो अपने आप में एक कॉस्मोपॉलिटन शहर है जहाँ एक्सपोजर काफ़ी अच्छा था। उसके बावजूद दिल्ली में जाकर मुझे लगा मैं एक छोटे तालाब से निकल के बड़े समंदर में आप जब तैरते हैं तो उसके जो फ़ायदे नुकसान होते हैं वो होता है।
अब बात ये आती है, जैसे आपने बताया कि एनएसडी में बंदा जाता है, कोई भी बंदा हो वो जाता है तो एक पहले बताया कि पैशन लगन लेके जाता है, और जैसे आपने दूसरी बात भी बताई कि वो कभी भी पूछते भी है कि एनएसडी किया लेकिन बाकी क्या करते हो, तो अपने आप को कमर्शलाइज करना ये भी मेरे हिसाब से एक टैलेंट है, एक आर्ट है, एक गट्स है।
हाँ। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ओके सलीम जी, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया उसी सवाल के साथ इसको जोड़ना चाहूँगा, एक गुरूर एनएसडी का सर्टिफिकेट मिलने के बाद कोई भी बंदा वो आ ही जाता है, क्योंकि वो संस्था ही ऐसी है जो आना भी चाहिए, बाई प्रोडक्ट है वो तो।
जी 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 जी
उसके बाद वो बंदा अपनी वैल्यू खुद डिसाइड करता है, और जब किसी के साथ डील करने को बैठता है, नेगोशिएट करता है अपने प्राइस के बारे में, वो मुझे वाकया थोड़ा आपसे जानना है।
जी। हम्म जी। आप विश्वास करेंगे कि मैं मुझे पहला जो प्रोफेशनल ब्रेक कहें तो मैं जब स्टूडेंट था तो छुट्टियाँ दो महीने होती थी, तो उसमें हम लोग किसी न किसी शहर में जाके वर्कशॉप करते थे, प्ले डायरेक्ट करते थे, क्योंकि हमारा काम ही वो है, हमें नाटक डायरेक्ट करना।
जी।
तो मैं नैनीताल गया या कहीं और अल्मोड़ा गया या कहीं से और शहर में गया नाटक डायरेक्ट करने, वर्कशॉप करने, तो हमको आने जाने का किराया, होटल दिखा दिया जाता था कि यहाँ खाना खा लेना, यहाँ नाश्ता कर लेना, और जाते हुए एक पैंट और एक शर्ट का पीस और कुछ दो तीन सौ रुपये, वो हमारा मेहनताना होता, पुरस्कार वो मेहनताना होता था।
पुरस्कार में मिलता
और उसके बाद चूंकि हमारे ऊपर जिम्मेदारियां नहीं थी, घर की तरफ ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं थी, तो वो भी बहुत होते थे। उसके बाद ये हुआ कि हबीब साहब, हबीब तनवीर साहब की कंपनी में मैंने काम किया, वो भी मुझे फेलोशिप स्कूल देता था सात सौ रुपये की, उसमें किसी तरह मैनेज हो जाता था। आ, फिर उसके बाद मैं जब इंडिपेंडेंट हुआ तो मुझे पहला ऑफ़र आया श्याम बेनेगल साहब का भारत एक खोज की कॉस्ट्यूम्स डिज़ाइन करने का।
भारत एक खोज
तो उसमें पैसा इशू था ही नहीं। उन्होंने कहा, और वो ऑफ़र ऐसा था कि मुझे लगा ज़िंदगी में दोबारा मेरे सामने ये मौका आएगा नहीं।
बैनर था, नाम था,
बैनर से ज़्यादा सीखने का मौका था, मैं उसको अपनी ट्रेनिंग का ही एक्सटेंशन मान रहा था। तो पैसा उसमें मैंने बिल्कुल ना के बराबर कमाया सो टू से, लेकिन उससे जो एक्सपोजर मिला वो आज तक मेरे साथ है। उसी दौरान मुझे मिर्ज़ा गालिब सीरियल मिला जिससे मैंने थोड़े बहुत पैसे कमाए। फिर चंद्रकांता मिला, फिर चाणक्य जैसा सीरियल बनाने को मौका आया, सेकेंड यूनिट डायरेक्टर बना, उसमें बहुत सारा काम किया मैंने। उसके बाद सरदार पटेल फिल्म जो यहीं के लोगों ने बनाई थी, जिससे मेरा गुजरात के साथ एक बहुत पुराना संबंध, 25-26 साल पुराना है, आता जाता रहा, चीज़ें देखी हैं, सरदार पटेल को समझा, इस प्रदेश की सोच को समझा, यहाँ की पूरी सोशो इकोनॉमिक्स जो भी है वो समझ में आई। इस तरह की चीज़ें अब जब आप सीख रहे हैं तो मैं मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मेरा सीखने की उम्र ज़्यादा हो गई, यानी जो मुझे कमर्शियल पोटेंशियल वो वो दस साल मेरे और ट्रेनिंग एक्सटेंड हो गई सो टू से।
एक्सटेंड होता गया सब।
लेकिन उसके बाद पैसे आए। पैसे का तो ऐसा होता है कि लोग कॉन्ट्रैक्ट करके आपको पे नहीं करते हैं और बिना कॉन्ट्रैक्ट के दे देते हैं। तो मेरा <laughs> तजुर्बा इस मामले में बड़ा मिक्स रहा है, लेकिन ऊपर वाले की दया रही है कि हमारी इच्छा, डिसाइडिंग फैक्टर कभी पैसा नहीं हुआ। यही वजह है कि हमारे अगर आप काम जितने मैंने किए अभी तक, बहुत ज़्यादा नहीं किया है, लेकिन जितने भी काम किए उसकी गुणवत्ता पर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, उन लोगों पर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं जिनके साथ मैंने काम किया।
यहाँ यहाँ रोकूंगा, गुणवत्ता की बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો. સલીમજી સાથેની વાતો બીજા તબક્કાની એક વિરામ બાદ. હા, વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં સલીમજી સાથે બીજા તબક્કાની વાતો. સલીમજી, गुणवत्ता की बात की हमने ब्रेक से पहले, <clears throat> आपने बहुत जाने माने लोगों के साथ काम करने को मिला तो आपने ये सोच लिया कि चलो पैसा ठीक है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन एक एक्सपीरियंस मिलेगा ताकि मेरी क्वालिटी इंप्रूवाइज होगी।
जी। जी।
सीधा सवाल,
जी।
आज की तारीख में जो काम हो रहा है वहाँ क्वालिटी को साइड में छोड़ के कलेक्शन के ऊपर ज़्यादा फोकस होता है, परसेंटेज कम हुआ है।
जी। जी। नहीं देवांग जी, ऐसा नहीं, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हुआ ये है कि पूरे कॉरपोरेट्स आने के बाद वो पैसे की चर्चा ज़्यादा हो गई। सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ करोड़ रुपए की आप बात करते हैं, हज़ार करोड़ से ऊपर के पैसे कमा के बैठे होंगे आपके राजश्री की दो फिल्में, हम आपके हैं कौन और उससे पहले वाली मैंने प्यार किया, और दिलवाले दुल्हनिया ने कितना बिजनेस किया और डर ने कितना बिजनेस किया और आ, करण जौहर साहब की फिल्म कभी खुशी कभी गम ने कितना बिजनेस किया है, आप और हम इमेजिन कर सकते हैं। ना उन फिगर्स की कभी चर्चा हुई, ना उन फिगर को बताने की कोशिश हुई। अभी हो ये रहा है कि जो लोग इसको हाईलाइट कर रहे हैं उनके कारण दूसरे हैं।
आज अगर हम डेढ़ सौ करोड़, दो सौ करोड़, सौ करोड़ रुपया बेंचमार्क मान लिया गया है, तो सौ करोड़ रुपया इसलिए बेंचमार्क माना गया है कि भाई उनको उस तरह से उसको सही साबित करना है कि जो हम फिल्म बना रहे हैं वो फिल्म सौ करोड़ की वैल्यू रखती है, उसने इतना पैसा कमाया। उसका पूरा तर्क जो है वो कमर्शियल है।
हम्म।
पहले भी ऐसा होता था, पहले हम सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली की बात करते थे। आज आप सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली की बात नहीं करते, आज आप सौ करोड़, दो सौ करोड़, पाँच सौ की करते हैं।
कलेक्शन की बात,
तो आप उसको सीधे कमर्शियल टर्म्स में देख रहे हैं। लेकिन आपके सामने एक ऐसा उदाहरण भी है, यहीं गुजरात का एक फिल्म बनी थी जिसका नाम था मंथन, जिसको आनंद के डेयरी वालों ने सपोर्ट किया था, कुरियन साहब ने उसको सपोर्ट किया था।
स्मिता पाटिल,
चौदह या सोलह लाख रुपए में वो पूरी फिल्म बनी थी और आज तक उसने सैकड़ों करोड़ रुपया कमाया। प्रिंट उसकी कॉपीज़ बन के तकरीबन डेढ़ सौ लैंग्वेजेस में डब हुई और सब जगह चली। तो एक तरफ वो भी मॉडल है आपके सामने, लेकिन होता ये है कि शेयर होल्डर को आपको दिखाने के लिए सौ करोड़ रुपए की बात करनी पड़ती। लेकिन पैरेलल सिनेमा, जो समानांतर सिनेमा उस समय भी बनता था, आज का समानांतर सिनेमा जी
गुलजार जी से लगाव ज़्यादा ज़्यादा कुछ
लगाव का कारण ये है कि वो मेरे एक तरह से अभिभावक हैं, गार्जियन हैं बम्बई में। मेरे पिताजी माताजी लखनऊ में थे और मेरे ससुर जावेद सिद्दीकी साहब एक राइटर हैं, एक मामा होते थे अबरार अलवी, वो भी राइटर, और गुलजार साहब जिनके साथ मैंने काम किया। अब इनमें गुलजार साहब के साथ सबसे ज़्यादा रेपो इसलिए बना कि सबसे अंतरंग रूप से मैंने उनके साथ पच्चीस साल काम किया। उनके फिल्म में, उनके टेलीविज़न के प्रोग्राम्स में, उनके गालिब से जो हमारा रिश्ता शुरू हुआ और किताबें बदलने और पोइट्री डिस्कस करने से हमारा उनका संबंध, और उनकी रुचियाँ हमारी रुचियाँ काफ़ी मिलती हैं।
हम्म।
तो हम लोगों ने बहुत सारे मैचेस एक साथ बैठ के देखे हैं, बहुत सारी किताबें डिस्कस की हैं, बहुत सारी फिल्में देखी। तो वो जो एक उनके साथ रिश्ता बना है वो चलता चला रहा है। वो आदमी इतने नफीस हैं कि आपको उनके बाद बहुत कम लोग अच्छे लगेंगे। I would put it like this.
आपने नफीस नफीस एक बहुत बहुत सही सही वर्ड यूज़ किया है। मैं सीधा आ जाता हूँ क्योंकि आप लखनऊ के नवाब हैं, वहाँ से बिलोंग करते हैं।
जी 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 जी
उर्दू पे आ जाता हूँ मैं।
जी
उर्दू लैंग्वेज का जो वजन है, ताकत है, कहीं आपको लगता है कि ये ताकतवर लैंग्वेज को सिर्फ फतवे की भाषा में तब्दील हो गई है?
जी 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 नहीं, आ,
क्योंकि उर्दू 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 पे जो काम करना चाहिए वो वो वो
आप आपको जानकर ताज्जुब होगा, उर्दू का जितनी अच्छी स्थिति अब है उतनी कभी नहीं थी मेरे हिसाब से, मेरे होश में, क्योंकि मैं बचपन से सुन रहा हूँ उर्दू मर रही है, उर्दू के साथ ज़्यादती हो रही है। लेकिन आज अगर आप जाएं तो किसी भी किताब की दुकान में जाएं, आपको जो पोइट्री की किताब मिलेगी अंग्रेज़ी में ट्रांसलेटेड, वो उर्दू पोइट की होगी।
आपको आज इस्मत चुग़ताई, सादत हसन मंटो, साहिर लुधियानवी, इनकी किताबें लोग ख़रीद के पढ़ रहे हैं। ये बात दूसरी कि देवनागरी में पढ़ रहे हैं, उर्दू लिपि में नहीं पढ़ रहे हैं। तो उर्दू लिपि की विजिबिलिटी कम हुई,
क्योंकि उर्दू लिपि की बात कर रहा हूँ, मुझे वो शेर भी याद आ रहा है कि ज़ुबा मिली है मगर हम ज़ुबा नहीं मिलता।
वो है, अब वो समस्या है, उसका कोई चारा नहीं है। उसका चारा इसलिए नहीं है कि आज हम देवनागरी की बात कर रहे हैं, कल आप देखिएगा बहुत सी भाषाएं आपको सिर्फ ट्रांसलेशन में मिलेंगी अंग्रेज़ी में, क्योंकि जो हमने शिक्षा व्यवस्था बनाई है उसमें इंग्लिश मीडियम पर जोर है।
लेकिन आपने बताया मंटो और बाकी जो भी नाम बताया उसके बाद जो आना चाहिए।
जी नहीं, आज भी आ रहा है, मगर जो आप बात कह रहे हैं वो ये है कि उर्दू की छपी हुई किताबें और उर्दू की छपी हुई किताब ख़रीद के पढ़ने वाले वो लोग कम होते नज़र आ रहे हैं, वो मैं मानता हूँ। और उर्दू की किताबें प्रिंट होने की बहुत बड़ी वजह ये है कि बहुत बड़ा तबका है जो देवनागरी में पढ़ने में ज़्यादा कंफर्टेबल है।
Okay, so because of comfort, comfort zone वो, और लेकिन बात तो वही, कंटेंट वही जा रहा है,
बिल्कुल, भाषा कंटेंट वही जा रहा है। और दूसरा, लोगों का प्यार ज़बान की तरफ ज़्यादा बढ़ा है। जैसे उसकी विजिबिलिटी कम हुई है, वैसे लोगों की इच्छा इस ज़बान को जानने की बढ़ी है। तो आज जितना जनमानस में, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं उर्दू की एक महफिल करता हूँ हर महीने पृथ्वी पर, मैं उर्दू के बहुत से फोरम्स में जाता हूँ।
इसीलिए मैंने आपको ये सवाल पूछा है।
हाँ, लेकिन ये बात समझने की कि अगर आज आपको किसी मल्टीनेशनल कंपनी का सीईओ बनना होगा तो आपको अंग्रेज़ी आनी पड़ेगी, आप चाहे माने या ना माने। आप उर्दू के सहारे सीईओ नहीं बन पाएंगे। लेकिन अगर आपको उर्दू भी आती है तो आपकी वैल्यू तीन गुना हो जाती है, डबल भी नहीं होती, क्योंकि सडनली आपके पास एक ऐसा ज़ख़ीरा है जो बहुत कम लोगों के पास रह गया। तो आपसे लोग आके पूछते हैं जी फ़लाँ शेर का मतलब क्या है, वो किताब क्या है, गालिब ने क्या कहा था, इसने क्या कहा था, और आप जी वैल्यू एडिशन होता है।
एडिशनल वैल्यू हो जाएगी, वैल्यू एडिशन हो जाएगी
वो वैल्यू एडिशन अगर आप समझते हैं तो तो ठीक है, वरना तो हिंदू
लाइफ में। आप जिस तरह से आपने मुझे अभी आर्ग्यूमेंट्स कर रहे हो, लाइफ में हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव सलीम जी को जितने लोग मिलते हैं ऐसा बोलते हैं सलीम जी यार ज़्यादा नेगेटिव बात नहीं करते, जो भी होता है हो सके उतना पॉजिटिव ज़्यादा करते।
मुझे ज़रूरत बिल्कुल जी
मैं जहाँ तक मैं ये समझ पाया हूँ ये कैरेक्टर को इतनी मिनटों में, लोग ज़्यादा यही कहते होंगे सलीम जी के बात ठीक है बाकी सब, लेकिन वो पॉजिटिव बंदा है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पॉजिटिव नहीं होंगे आप तो रहेंगे कैसे? क्योंकि हर बार आपको ये चार चीज़ें तो रोकने के लिए तैयार खड़ी हैं, इस देश में भी विदेश में भी। हम अपने यहाँ की चीज़ों को, नेगेटिव चीज़ों पर ज़्यादा एम्फोसाइज करते हैं, और मुझे ये बड़ा दुख है कि पिछले सौ डेढ़ सौ महीनों से मैं ये देख रहा हूँ, कम से कम पिछले आप देखिए दस बारह साल से जो एक ख़ास तरह की हमारे यहाँ प्रवृत्ति आ गई है, अच्छी चीज़ों को हम जल्दी रिकॉग्नाइज़ नहीं करना चाहते। नेगेटिव्स हैं, रहेंगे, लेकिन ग्रोथ के लिए पॉजिटिव।
मैं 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 आपको आप, आपको आपको रोकता हूँ, वही वही बात पे रोकता हूँ। वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો. વિરામ બાદ અંતિમ તબક્કાની વાતો સલીમજી સાથે.
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. અંતિમ તબક્કાની વાતો સલીમજી સાથે. સલીમજી, पॉजिटिविटी की बात की हमने।
जी जी
आ, ये फील्ड में जो भी होगा उसका स्टेटमेंट सोसाइटी पे इफेक्ट करता है।
जी बिल्कुल
पब्लिक लाइफ में जितने भी नॉन फेसेस है, वो उनका जो भी एटीट्यूड है, उनके स्टेटमेंट है, वो रिएक्शन सीधा सोसाइटी पे आता है।
जी बिल्कुल आता है।
मेरा सीधा सवाल, आप ही की कम्युनिटी, इसी कम्युनिटी की तरफ से जो बातें निकली, उनकी जो जुबान निकली, उनका जो एटीट्यूड था इंटॉलरेंस के सब्जेक्ट में, सोसाइटी ने रिएक्ट किया।
जी। जी। जी।
हाउ हाउ कैसे लेते जो इंटॉलरेंस का सब्जेक्ट निकला था जो गया,
देखिए, इसके दोनों पहलू हैं, इसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि इंटॉलरेंस पर इतनी बात हो रही है तो कहीं इंटॉलरेंस है, एक चीज़, वरना इतना शिद्दत से उसको रन डाउन करने की ज़रूरत हमें महसूस नहीं होती, वो अगर आप मानते हैं तो।
धुआं है तो आग तो होगी।
वरना मेरा अपना मानना ये है कि ये हमारे देश में जो बेकारी है उसने लोगों के हाथ में एक ट्विटर और एक वायरल जिसको हम कहते हैं चला गया है। हम अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते हैं, हम सोचते नहीं हैं। ये वो बातें हैं जो हम घर में बैठ के करते थे। अगर आप देखिए घर में कैसे करते थे, आ, क्या है यार देखो टेलीफोन दस दिन से ठीक नहीं हो रहा, ये कोई दुनिया, ये कोई रहने वाली जगह है? या विदेश का आपका चचा आया यूएस से यहाँ पर आकर और उसके बच्चों को मच्छरों ने काटा और वो डॉक्टर के यहाँ दौड़ रहा है और कह रहा है तुम्हारे यहाँ गंदगी बहुत है यार, तुम लोग कैसे रहते हो?
लेकिन ये इंटॉलरेंस का सेंस जो था, अभी जो इश्यू उठाया था, वो वो इतना लाइट नहीं था।
इंटॉलरेंस देखिए उसमें क्या ट्विस्ट नहीं नहीं उसमें उसमें थोड़ी सी गड़बड़ है।
जी।
उसमें से गड़बड़ ये है कि मैं अगर ये कह रहा हूँ कि इंटॉलरेंस बढ़ा है तो आप ट्वीट कर रहे हैं India is not intolerant. Now that is wrong.
Hmm
Why I am saying this is because वो बात जितनी छोटी थी उतनी छोटी रखनी चाहिए थी।
हम्म
आपने उस बात को इतना तूल दे दिया कि उसके काउंटर इनकाउंटर में फिर आप फालतू आप हवा में लड़ रहे हैं।
तो इसमें इसमें वही लोग इन्वॉल्व हुए ना, क्योंकि छोटे लोग नहीं थे, नहीं थे वही बड़े बड़े लोग जिनको बड़े बड़े अवार्ड्स मिले थे, बड़े बड़े सिरफाव दिए थे, वही लोग आए ना, क्योंकि उनके फॉलोअर्स इतने थे।
नहीं नहीं, छोटे लोगों की, छोटे बड़ों की मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ जी जी नहीं, अभी देखिए आमिर नहीं, जैसे आमिर के कॉन्टेक्स्ट में हुआ, नहीं नहीं, ये गलत बात है, ये गलत बात है। गलत इसलिए है कि ये बात क्लियरिफाई हो चुकी है कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप एक चीज़ निकाल के दिखा रहे हैं, उसके पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखें तो आपको कॉन्टेक्स्ट सही लगेगा। सही क्यों लगेगा? क्योंकि वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, उसको वहाँ छोड़ देना चाहिए।
हम्म हम्म
मेरा कहना यह है कि एक व्यक्ति की एक बात पर अगर इतने वेहेमेंटली डंडा मार के कहा जा रहा है कुछ, तो वो भी उतना ही गलत है जितनी वो बातें हैं, क्योंकि हम वो माहौल क्रिएट कर रहे हैं जहां आप असली मुद्दों पे बात ही नहीं कर रहे हैं। रोजगार का मुद्दा है, डेवलपमेंट का मुद्दा है, दूसरे और मुद्दे हैं जिस जो देश के हर आदमी को अफेक्ट करते हैं।
वो मुझे ज़्यादा सीरियस लगता है बजाय ये कह देने के कि मैं अपनी बीवी के साथ वहाँ जाने वाला था रहने, लेकिन उस मैं नहीं गया, या ये कि मेरा ये यहाँ पर मेरे साथ जो हुआ वो गलत हुआ।
पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट जो है इंटेलेक्चुअल्स कम्युनिटी की टीम में, पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आपको कैसे मान
देखिए, पॉलिटिकल हर चीज़ में होगी। मैं नाटक कर रहा हूँ, ये भी एक पॉलिटिक्स का हिस्सा, आप चाहें तो मान सकते हैं। मेरा यहाँ आपसे बात करना भी पॉलिटिकल हो सकता है। हम उसको क्या हो रहा है, आइडियाज़ को और पॉलिटिक्स को जोड़ के देख रहे हैं।
हम्म
मेरा कहना यह है कि हमारे समाज में जहाँ इतनी तरह के लोग इतनी वैरायटी की लाइफस्टाइल्स में रह रहे हैं, उसमें इस तरह की चीज़ें उठेंगी, मगर उसको कितनी अहमियत दी जानी चाहिए सोशल मीडिया में, कितनी अहमियत देनी चाहिए रोज़मर्रा की लाइफ में। अगर आपका तीन दिन का ऑब्सेशन यही है कि एक व्यक्ति ने ये बात कही, तो मेरा सवाल ये उठता है कि इतनी फुर्सत है आपके पास? मैं मैं एक मैं एक स्टूपिड बात करता हूँ और आप उस स्टूपिड बात पे तीन दिन तक न्यूज़ दिखाते रहिए, तो मैं आपसे यही पूछूंगा, आपके पास समाचार नहीं है क्या? आपके पास टीआरपी के लिए मैं ही बचा हूँ?
मतलब ऐसी अहमियत वाली बात को भी छोड़ देना चाहिए,
ये अहमियत कहाँ से है, मुझे आप बताइए, ये कहाँ से अहमियत है कि मैं नहीं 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 नहीं
क्योंकि बोलने वाला जो है, सुनिए सलीम जी, बोलने वाला जो है वो सोसाइटी का एक नॉन फेस है।
ये, मैं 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 आपको नरेंद्र मोदी जी का मैं आप नरेंद्र मोदी जी का एक स्टेटमेंट है, गाड़ी जाती है पिल्ला मर जाता है।
और कोई बोला होता, और कोई बोले होते तो चलता।
अब आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट अगर आप उसको निकाल के रोज बात करेंगे तो क्या बात होगी ये? आप बाकी चीजें तो देख ही नहीं, आप बाकी चीजें तो देख नहीं रहे ना।
चलो चलो आगे again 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 मैं एक अच्छा सा आपको तीस सेकंड देता हूं।
जी।
आज की तारीख में जो भी मीडिया है, हिंदुस्तानी मीडिया, उसके लिए, क्योंकि सलीम जी क्रिटिक भी है, लिखते भी है, हाँ, तो आज के आज के मीडिया आज की मीडिया के लिए सलीम जी क्या कहना चाहेंगे?
मैं मीडिया को
तीस
मैं ये कहना चाहूँगा कि जो जिम्मेदारी वो अपनी समझते हैं समाज की तरफ, वो जिम्मेदारी को सोचें इससे पहले कि कोई हेडलाइन बनाए, क्योंकि जो हम हेडलाइन बनाते हैं वो हम आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चार शब्दों, आठ शब्दों, बारह शब्दों में बनाने की कोशिश करते हैं, और वो बारह शब्द दूसरी तरह भी लिए जा सकते हैं जो कि लिए जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और अगर आप चाहते हैं कि हम आपको सीरियसली लें एज अ मीडिया पर्सन, तो आपके उसके अंदर कहीं एक मनन, कहीं एक चिंतन भी नज़र आना चाहिए उन सारे स्टेटमेंट में जो हमको नीचे नज़र आता है।
ओके सलीम जी, सलीम जी वक्त बहुत कम है, दिल खोल के आप बात करते हो।
जी।
लाइफ में ऐसा कोई इंसिडेंट जहां गिल्ट फील किया हो, क्योंकि ये शो जाना जाता है।
गिल्ट तो नहीं, आ, बहुत से ऐसे मौके होते हैं जब आपको लगता है कि नहीं यार, आ, जैसे भारत एक खोज, मैं अब देखता हूँ तो मुझे लगता है कि काश मैं और तैयार होता तो मैं बेहतर काम कर पाता।
गिल्ट का ऊपर वाले की दया से मैंने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिसको लेकर मेरे मन में, इंक्लूडिंग माई प्लेज, मैं जो भी बात मंच पर कहता हूँ उसको 15, 25, 75 बार परख कर तब बोलता हूँ। और यही वजह है कि हमने ऐसे ऐसे सब्जेक्ट्स पर नाटक किए हैं, कम्युनल राइट्स पर हमने नाटक किया है, हिंदुस्तान पाकिस्तान के बदलते संबंधों पे किया, लकीरें यहीं अहमदाबाद में होकर गया है नाटक को, हमने Mumbai की सड़क की लाइफ पर किया है, हमने टैगोर के प्ले खराशें किया है।
खराशे,
आप सोचिए, आपने देखा था, yes, तो आप खराशें देखकर मुझे और मेरी आइडियोलॉजी समझ सकते हैं।
मैंने खराशे देखा था, that was that was something different kind of play.
मेरी, मेरी आइडियोलॉजी एक जिम्मेदार नागरिक की है जो लोगों को सचेत रखना चाहता है।
Fine, at last at last इस फील्ड में जो भी आना चाहता है, क्योंकि आपने 81 से अभी तक अ, अपना सब कुछ दे दिया है इस इंडस्ट्री को, इस फील्ड को, दुनिया में जो भी ये लोग हैं उनको क्या कहना चाहेंगे जो इस दुनिया में कदम रखना चाहते हैं, शॉर्ट में?
जी। मैं थिएटर में जो आना चाहता है उसको कम से कम ये पता होना चाहिए कि उसके बिल्स कहाँ से पे होंगे, उसकी रोज़गार कहाँ से चलेगी, उसके पास कम से कम करने को एक और काम होना चाहिए। ये बिल्कुल उर्दू की तरह है कि आप उर्दू भाषा जानते हैं लेकिन उर्दू के सहारे आपको वो जीवन नहीं मिलेगा जो एक अंग्रेज़ी जानने वाला सीईओ पाता है।
जी।
तो अगर आपको उस जीवन की लालसा है तो आपको अंग्रेज़ी सीखनी पड़ेगी, सीईओ करना बनना पड़ेगा। सेम विद दिस, अगर आप थिएटर करना चाहते हैं और पूरी तरह करना चाहते हैं तो ये बात बिल्कुल तय है कि हिंदी के थिएटर को करते हुए आपको रोज़गार कहीं और से तलाशना पड़ेगा, क्योंकि हिंदी थिएटर फुल टाइम करने से आपको रोज़गार मिलेगा नहीं। आपको टेलीविज़न फिल्म से काम करना पड़ेगा या किसी दूसरी जगह काम, जिसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आप तीनों जगह अच्छा काम कर रहे हैं, जैसे परेश करते हैं या दूसरे नसीर साहब करते हैं, कोई बुराई नहीं है।
नसीर साहब करते हैं जी।
वो अपना बैलेंस निकालते हैं, एक फिल्म से पैसा कमाते हैं, थिएटर में लगाते हैं, वो I hats off to them. और उन्होंने अपनी स्टारडम को बहुत अच्छा यूज़ किया, वो बहुत अच्छी बात है। उससे ऑडियंस, दर्शक बढ़े हैं थिएटर के, थिएटर की जागरूकता बढ़ी है, वो हमें चाहिए।
Thank you very much, thank you very much Salim ji, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे બાત કરને કે લીએ.
Thank you, thank you sir,
દર્શક મિત્રો, આતી વાત salim arif સાથેની. એક એવું વિશિષ્ટ વ્યક્તિ, તો મેં કીધું ને તે પ્રમાણે શરૂઆતમાં કે એમના માટે બહુ મારે પરિચય નથી આપવો, કારણ કે એ જ્યારે વાતો કરશે ને ત્યારે તેમના શબ્દોમાંથી જે બધા અલગ અલગ પરિમાણ નીકળશે તેનાથી આપ એમનો પરિચય મળી જશે કે કયા લેવલના એક ઊંડાણવાળા એ પોતે એક સ્ટેજના એક વ્યક્તિ છે, સ્ટેજનો જીવ છે. આ હતી વિશેષ વાત salim arif સાથેની. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. Thank you very much, thanks again.
thank you, thank you. मुझे Devang साहब के साथ Atithi Show में काम करते हुए, बात करते हुए बहुत अच्छा लगा, क्योंकि बहुत खुलकर बात हुई, बहुत आत्मीयता से बात हुई और मुझे जो कहना था वो मैं कह पाया। मुझे लगता है एक अच्छे इंटरव्यू की पहचान ये है कि जो आदमी इंटरव्यू ले रहा है वो दूसरे को सुनने का पूरा मौका दे, समझने का मौका दे। बहुत बहुत अच्छा लगा। Devang को बहुत बहुत बधाई। Thank you.